क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि एक व्यक्ति को एक सर्टेन प्लेस में सर्टेन टाइम में पहुंचना होगा। उसने देखा है अगर वो 4 किलोमीटर पर आवर इस स्पीड से जाएगा तो 15 मिनट्स लेट पहुंचेगा, 6 किलोमीटर पर आवर इस स्पीड से जाएगा तो 10 मिनट्स आगे पहुंचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि वो व्यक्ति को कितना डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। देखिए इस क्वेश्चन को शॉर्टकट तरीके से कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले यहाँ पर स्पीड को मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर देखिए 4 किलोमीटर पर आवर है और यहाँ पर देखिए 6 किलोमीटर पर आवर है। इन दोनों स्पीड को मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब 4 इंटू सिक्स करना है, ठीक है। उसके बाद डिवाइडेड बाई क्या करना है, इन दोनों स्पीड का डिफरेंस को निकाल लीजिए, मतलब यहाँ पर six minus four is equal to two, ये 2 से यहाँ पर डिवाइड कर देना है, ठीक है। मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर टाइम को ऐड कर दीजिए, मतलब 15 मिनट्स एंड 10 मिनट्स, इन दोनों को ऐड कर दीजिए। 15 plus ten is equal to क्या हो जाएगा, 25 मिनट्स हो जाएगा, ठीक है। तो 25 देखिए मिनट्स में है और यहाँ पर जो है 1 किलोमीटर पर आवर में है। तो यहाँ पर क्या करना है, मिनट्स को हम आवर में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर 60 से डिवाइड करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 25 डिवाइडेड बाई 60 हो जाएगा, ठीक है। अभी इसको सॉल्व करना है तो यहाँ पर हो जाएगा 10, 10 से डिव काटेंगे यहाँ पर हो जाएगा 5, यहाँ पर 2, 2 से काटेंगे यहाँ पर 2, यहाँ पर 2 2 कट जाएगा, तो यहाँ पर बाकी रहेगा सिर्फ 5। तो मतलब यहाँ पर डिस्टेंस हो जाएगा 5 किलोमीटर, मतलब वो व्यक्ति को 5 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, 60 किलोमीटर पर आवर इसी स्पीड से जा रहा है 110 मीटर का एक ट्रेन सेम डायरेक्शन में जा रहा है दूसरा एक ट्रेन को जिसका लेंथ है 170 मीटर एंड जिसका स्पीड है 54 किलोमीटर पर आवर, कितना सेकंड में क्रॉस करेगा यही क्वेश्चन में पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन में टाइम पूछा गया है, तो क्वेश्चन में देखिए टाइम पूछा गया है, मतलब टाइम का मतलब क्या है, डिस्टेंस को अगर स्पीड से डिवाइड कर देंगे तो टाइम मिल जाएगा। यहाँ पर पहले डिस्टेंस चाहिए, डिस्टेंस कितना होगा देखिए यहाँ पर 110 मीटर है पहले ट्रेन का लेंथ, दूसरा ट्रेन का लेंथ है 170 मीटर, तो यहाँ पर डिस्टेंस हो जाएगा 110 प्लस 170 is equal to यहाँ पर 280 मीटर हो जाएगा डिस्टेंस, ठीक है। 280 मीटर हो जाएगा डिस्टेंस। स्पीड कितना होगा देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को समझना है अभी। यहाँ पर एक ट्रेन का स्पीड है यहाँ पर 60 किलोमीटर पर आवर, 60 किलोमीटर पर आवर, दूसरा एक ट्रेन का स्पीड है 54 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये दोनों का स्पीड है यहाँ पर, ठीक है। सेम डायरेक्शन में जा रहा है ये दोनों ट्रेन। देखिए यहाँ पर एक का स्पीड है 54 किलोमीटर, तो अगर दोनों का स्पीड ही 54 किलोमीटर होता, दोनों का स्पीड अगर सेम रहता तो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करता। तो इसका मतलब देखिए ये जो 60 किलोमीटर पर आवर ट्रेन का स्पीड है, इसका स्पीड कितना ज़्यादा है, 60 माइनस यहाँ पर 54, 54 is equal to यहाँ पर 6 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा है। ये 6 किलोमीटर पर आवर जो ज़्यादा स्पीड है इसके लिए एक दूसरे को क्रॉस करेगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर स्पीड हो जाएगा यहाँ पर 6 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम is equal to क्या हो जाएगा, डिस्टेंस है 280 और यहाँ पर 6 किलोमीटर पर आवर है यहाँ पर स्पीड। तो देखिए यहाँ पर 6 किलोमीटर पर आवर में है, यहाँ पर देखिए ऊपर में यहाँ पर डिस्टेंस है मीटर में है, तो यहाँ पर 6 किलोमीटर पर आवर को हम मीटर पर सेकंड में लेंगे तो यहाँ पर 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पर काटेंगे तो यहाँ पर 3 हो जाएगा, तो यहाँ पर 5 बाई थ्री मतलब यहाँ पर नीचे हो जाएगा 5, ऊपर हो जाएगा यहाँ पर 3, ठीक है। तब इसको सॉल्व करना है, यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर काटेंगे तो यहाँ पर 5 और यहाँ पर 6, ठीक है। 56 into three is equal to one sixty eight. तो 168 क्या है, 168 सेकेंड है। 168 सेकेंड्स मतलब कितना मिनट्स कितना सेकेंड है, यहाँ पर देखिए 168 का मतलब है 2 मिनट्स, 2 मिनट्स एंड 48 सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। ये पर 2 मिनट्स 48 सेकेंड लगेगा एक दूसरे को क्रॉस करने में, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर ए एंड बी का स्पीड का रेशियो है थ्री इज टू फोर। यहाँ पर ए बी से 20 मिनट्स ज़्यादा टाइम लेता है डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि ए वो डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए कितना टाइम लेगा। देखिए क्वेश्चन को समझना है, यहाँ पर ए का स्पीड का रेशियो है 3 भाग, बी का है 4 भाग, ठीक है। देखिए स्पीड जिसका ज़्यादा होगा वही कम टाइम लेगा और स्पीड जिसका कम होगा वो ज़्यादा टाइम लेगा। ए का स्पीड यहाँ पर कम है, ये ज़्यादा टाइम लेगा, बी का स्पीड यहाँ पर ज़्यादा है तो बी कम टाइम लेगा। कितना ज़्यादा कितना कम टाइम लेगा, स्पीड का रेशियो अगर ऐसा होगा तो टाइम का रेशियो उल्टा हो जाएगा, तो मतलब टाइम का रेशियो हो जाएगा फोर इज टू थ्री, ठीक है। समझ में आ रहा है ना। थ्री इज टू फोर अगर स्पीड का रेशियो होगा, टाइम का रेशियो उल्टा हो जाएगा। इसको पकड़ के इसको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो टाइम का रेशियो यहाँ पर फोर इज टू अगर थ्री होगा तो टाइम का डिफरेंस कितना है, यहाँ पर देखिए ट्वेंटी मिनट्स का है डिफरेंस, मतलब बी से ए कितना ज़्यादा टाइम लेता है, बी से ए कितना ज़्यादा टाइम लेता है, यहाँ पर एक भाग, एक भाग ज़्यादा टाइम लेता है, तो यहाँ पर एक भाग का मतलब दिया हुआ है ट्वेंटी मिनट्स, ट्वेंटी मिनट्स ज़्यादा टाइम लेता है, तो एक भाग का मतलब यहाँ पर अगर ट्वेंटी मिनट्स है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए ए कितना टाइम लेगा, तो डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए ए का टोटल टाइम का भाग कितना है, 4 भाग, तो यहाँ पर मल्टीप्लाइड बाई 4 करना है तो यहाँ पर 80 हो जाएगा, 80 मिनट्स हो जाएगा यहाँ पर टोटल टाइम, ठीक है। 80 मिनट्स से बाद टोटल टाइम। अभी यहाँ पर देखिए आवर में आंसर है, तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, 80 को हम 60 से डिवाइड कर देंगे, तो काटेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 1 इंटीजर वन बाई थ्री आवर, ठीक है। तो यहाँ पर 1 इंटीजर वन बाई थ्री आवर्स हो जाएगा यहाँ पर आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक ट्रक 550 मीटर कवर करता है एक मिनट्स में, जहां एक बस 33 किलोमीटर कवर करता है 45 मिनट्स में। तो यहाँ पर ट्रक एंड बस का स्पीड का रेशियो क्या होगा वो पूछा गया है। यहाँ पर देखिए दोनों का स्पीड दोनों यूनिट्स में है। यहाँ पर देखिए ट्रक 550 मीटर्स कवर करता है 1 मिनट्स में, यहाँ पर देखिए मीटर्स में है और मिनट्स में है, और यहाँ पर देखिए किलोमीटर्स में है एंड मिनट्स में है।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बस का बस का स्पीड निकाल लेंगे। बस का स्पीड कितना है, यहाँ पर देखिए 33 किलोमीटर जाता है 45 मिनट्स में। तो यहाँ पर 33 को 45 से डिवाइड करना है, लेकिन यहाँ पर 33 किलोमीटर में है और यहाँ पर 45 मिनट्स में है। तो यहाँ पर किलोमीटर पर आवर में लेने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नीचे मिनट्स को हम आवर में कन्वर्ट करेंगे। तो मिनट्स को अगर 60 से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आवर हो जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर हो जाएगा 60, 45 को अगर 60 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आवर में हो जाएगा, तो मतलब ऊपर 60 चला जाएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, अभी यहाँ पर 3 यहाँ पर 4, तो 3 से काटेगा 11, 4 into eleven is equal to forty four kilometre per hour, ठीक है। ये तो हो गया बस का स्पीड 44 किलोमीटर पर आवर। तो इसको हम क्या करेंगे, मीटर पर सेकेंड में लेंगे। फिर से इसको हम मीटर पर सेकेंड में लेंगे तो यहाँ पर मल्टीप्लाइड बाई फाइव बाई एटीन करना होगा, ठीक है। तो फाइव बाई एटीन करेंगे, इसको काटेंगे ट्वेंटी टू, यहाँ पर आ जाएगा नाइन, पर हो जाएगा hundred and ten divided by nine, ठीक है। ये क्या है, मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रक का जो स्पीड है उसको भी हम मीटर पर सेकेंड में लेंगे। यहाँ पर 550 मीटर तो है मीटर में, यहाँ पर देखिए वन मिनट्स में कवर कर रहा है। तो यहाँ पर क्या करना है, 550 डिवाइडेड बाई वन मिनट्स का मतलब क्या है, 60 सेकेंड, 60 सेकेंड। तो इसको काटेंगे, इसको काट देंगे तो ऊपर आ जाएगा 55 डिवाइडेड बाई 6। इसको और नहीं काटेंगे, ऐसे ही रखेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर दोनों का स्पीड का रेशियो पूछा गया है। यहाँ पर ट्रक का स्पीड हो गया 55 डिवाइडेड बाई 6 और बस का स्पीड कितना है 110 डिवाइडेड बाई 9, ठीक है। अब इसको काट देंगे, यहाँ पर 5 यहाँ पर 10, ठीक है। इसको काटेंगे, यहाँ पर 2 आ जाएगा। तो यह इस साइड पे अभी यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इस साइड पे हो जाएगा 9 और इस साइड पे हो जाएगा 12, ठीक है। नाइन इज टू ट्वेल्व, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो nine is to twelve is equal to क्या है, यहाँ पर थ्री इज टू फोर हो जाएगा। मतलब ट्रक एंड बस का स्पीड का रेशियो यहाँ पर थ्री इज टू फोर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आएगा, बहुत ईजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर 540 मीटर लंबा एक ट्रेन 72 किलोमीटर पर आवर इस स्पीड से जा रहा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि 160 मीटर लंबा एक टनल को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा वो ट्रेन का। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए यहाँ पर ट्रेन का स्पीड है 72 किलोमीटर पर आवर, यहाँ पर देखिए लेंथ है मीटर में, तो ये दोनों यूनिट अलग है, इसको हमें एक ही यूनिट में कन्वर्ट करना होगा। देखिए 72 किलोमीटर पर आवर को, किलोमीटर पर आवर को हम मीटर पर सेकेंड में लेंगे, तो यहाँ पर 72 के साथ 5 बाई एटीन मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये 5 बाई एटीन कहाँ से आता है, देखिए यहाँ पर 1 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। 1 किलोमीटर पर आवर का मतलब क्या है, 1 किलोमीटर पर आवर मतलब 1 किलोमीटर जाएगा एक घंटा में, ठीक है, एक घंटा में, ठीक है। ऊपर हो जाएगा 1 किलोमीटर, नीचे हो जाएगा 1 घंटा। तो 1 किलोमीटर मतलब कितना है, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, ठीक है। ऊपर हो जाएगा मीटर, नीचे हो जाएगा, देखिए आवर को हम अगर सेकेंड में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पर 60 इंटू सिक्सटी सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। 60 सेकेंड में 1 मिनट होता है और 60 मिनट्स में 1 घंटा होता है। तो 1 घंटा का मतलब कितना है, Sixty into sixty second is equal to thirty six hundred second, ठीक है। तो इसको अगर काटेंगे तो इसको अगर काटेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव, यहाँ पर हो जाएगा थ्री, फाइव बाई एटीन, तो फाइव बाई एटीन आ जाएगा, ठीक है। फाइव बाई एटीन ऐसे आता है, बहुत स्टूडेंट के मन में ये क्वेश्चन आता है फाइव बाई एटीन कहाँ से आता है, देखिए फाइव बाई एटीन ऐसे आता है, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे, अभी काटेंगे तो ये पर फोर आ जाएगा, four into five is equal to twenty metre per second में हो जाएगा ट्रेन का स्पीड, ठीक है। ट्रेन का स्पीड तो मिल गया, अभी डिस्टेंस चाहिए क्योंकि यहाँ पर टोटल टाइम पूछा गया है, मतलब time is equal to distance को अगर स्पीड से डिवाइड करेंगे तो टाइम मिलेगा, ठीक है। तो डिस्टेंस चाहिए, यहाँ पर डिस्टेंस कितना है, ट्रेन का जो लेंथ है, ट्रेन का खुद का लेंथ है वो और टनल का जो लेंथ है 160 मीटर, वो दोनों ही टोटल डिस्टेंस है, मतलब 160 प्लस 540, ठीक है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 700 मीटर। 700 मीटर है यहाँ पर डिस्टेंस, स्पीड कितना है 20 मीटर पर सेकेंड, तो 700 को हम अगर 20 से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 35 सेकेंड, ठीक है। 35 सेकेंड में 160 मीटर का टनल को 540 मीटर का ट्रेन क्रॉस कर पाएगा, ठीक है। तो समझ में आ गया। इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझने का, ठीक है। अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।